Hi everybody, welcome to Abhimanyu IAS, India's best platform for UPSC and State Civil Services examination. मेरा नाम है Maninder and I am here to teach you about a very interesting series जो abhimanu IAS ने स्टार्ट की हुई आप सब लोगों के लिए, the concepts in Environment. ये concepts in Environment जो है आपको काफ़ी हेल्प करेगा आपके मेंस और यूपीएससी के मेंस और अदर स्टेट सिविल सर्विसेज के मेंस के एग्जामिनेशंस के लिए। तो पहले मैं आपको abhimanu IAS के बारे में थोड़ा सा बता दूं। हमारा इंस्टीट्यूट, अ, 2000, अ, से 23, ऑलमोस्ट 23 ईयर्स से हम जो है ऑलमोस्ट 2000 से ज़्यादा सिलेक्शंस दे चुके हैं, including toppers in state civil services other examination. मैं खुद पीसीएस के अंदर रैंक होल्डर हूँ and I am one of the senior faculty members in the Abhimanyu IAS for science and tech and environment. तो without wasting any more time हम स्टार्ट करते हैं आज के इंटरेस्टिंग टॉपिक Ecological Niche से। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है Ecological Niche आपके एग्जाम्स के लिए। ये अच्छा कॉन्सेप्ट है, बच्चों को कभी समझ में नहीं आता what exactly is Ecological Niche, तो उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। देखिए, आप सब लोगों ने एक चीज़ के बारे में ज़रूर सुना होगा जिसको हम बोलते हैं स्पेशलाइजेशन। स्पेशलाइजेशन का मतलब होता है कि हर एक इंसान, हर एक ह्यूमन बीइंग की एक स्पेशलिटी होती है। कोई डॉक्टर है, कोई इंजीनियर है, कोई टीचर है, कोई लॉयर है। हर इंसान एक स्पेसिफिक काम करने में इंटरेस्ट रखता है और अगर स्पेशलाइजेशन होगी दुनिया के अंदर तो एक स्टेबिलिटी आती है। तो स्टेप स्टेप है ना, स्पेशलाइजेशन लीड्स टू स्टेबिलिटी। तो जैसे हम ह्यूमन स्पीशीज़ के अंदर स्पेशलाइजेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। हर इंसान की अपनी कॉम्पिटेंसी है, एक एरिया है जहाँ पे वो काम करता है, तो उस हिसाब से एक ऑर्डर क्रिएट होता है हमारे वर्ल्ड के अंदर। अगर हम सभी कुछ करना शुरू कर देंगे तो वो ऑर्डर जो है वो थोड़ा सा ख़त्म हो जाएगा। तो इसी हिसाब से हमारे Environment और इकोलॉजी के अंदर भी स्पेशलाइजेशन होती है। हमारा Environment के अंदर जो भी ऑर्गेनिजम्स हैं उन सब की स्पेशलाइजेशन होती है, यानी कि ऑर्गेनिजम्स को किसी एक पर्पज़ के लिए बनाया गया है, उसका एक पर्पज़ है जिसके ऊपर जो है ऑर्गेनिज्म अपनी सारी जो अपनी लाइफ है उसके ऊपर डिपेंडेंट होता है, वो पर्पज़ के ऊपर। तो वो जो पर्पज़ है जो हर ऑर्गेनिज्म, हर स्पीशीज़ और हर, अ, जो हमारा स्पीशीज़ है उनका डिफरेंट होता है वो पर्पज़, वो बिल्कुल एक दूसरे से डिफ-, मतलब अलग होता है। उस स्पेशलाइजेशन, उस स्पेसिफिक पर्पज़ को हम Ecological Niche बोलते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बताऊंगा। फॉर एग्जांपल लेट्स से एक ट्री ले लेते हैं हम, है ना, एक ट्री ले लेते हैं हम, और इस ट्री के ऊपर जैसे अगर यहाँ पे हम देखें तो यहाँ पे लीव्स हैं जैसे, और ये ट्री की ब्रांच है। तो जैसे कुछ एनिमल्स होते हैं या कुछ ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो सिर्फ इस ब्रांच के ऊपर ही फीड करते हैं और वो ट्री के जो लीव्स हैं उसके ऊपर फीड नहीं करते। लेकिन कुछ बर्ड्स हैं जो सिर्फ फीड करती हैं लीव्स के ऊपर ही। और ऐसे ही इस ट्री के ऊपर एक, एक जो है फ्रूट होता है, तो कुछ ऑर्गेनिजम्स या कुछ एनिमल्स या कुछ इंसेक्ट्स जो हैं सिर्फ इसी फ्रूट के ऊपर ही हिट करते हैं। तो जो ब्रांच के ऊपर फीड कर रहा है वो फ्रूट के ऊपर फीड, फीड नहीं करेगा, जो फ्रूट के ऊपर फीड कर रहा है वो लीफ के ऊपर फीड नहीं करेगा। तो लीफ के ऊपर फीड करने वाला ऑर्गेनिज्म जो है उसका पर्पस है ये particular leaf. Similarly goes for these two insects और एनिमल्स और ऑर्गेनिजम्स। तो मैं ये बोल सकता हूँ सेफली कि इसका, इसका और इसका पर्पस अपनी लाइफ में डिफरेंट है। इसका पर्पस है टू हैव द ब्रांच, इसका पर्पस है to have the fruit and इसका पर्पस है टू हैव द फीड। तो इस वजह से हम बोलते हैं कि इन तीनों की निश जो है वो डिफरेंट है, Ecological Niche डिफरेंट है। यानी कि हम बोल सकते हैं कि Ecological Niche is a specialization जो ये तीनों जो हैं अलग-अलग लेवल पे काम करते हैं। अब Ecological Niche बहुत डिफरेंट टाइप की हो सकती हैं। For example Ecological Niche can be related to food. जैसे अभी मैंने आपको एग्जांपल दिया कि कुछ, कोई क्या खाना खाता है, कोई कुछ और खाना खाता है। तो ऐसा नहीं है कि सब लोग एक ही खाना खा रहे हैं, हर एक की डाइट जो है वो डिफरेंट है। Ecological Niche can also be related to habitat. Habitat का मतलब होता है कि कहाँ पे वो ऑर्गेनिज्म जो है वो रहता है। फॉर इंस्टेंस लेट से कुछ बर्ड्स हैं, कुछ बर्ड्स हैं जो हमारी साइबेरिया में स्टे करती हैं, लेकिन कुछ बर्ड्स हमारी साइबेरिया के, साइबेरिया में भी स्टे करती हैं और कुछ बर्ड्स हमारी फॉरेस्ट एरियाज़ में भी स्टे करती हैं। तो ऐसे है कि सेम बर्ड्स हैं जो डिफरेंट लोकेशंस पे स्टे कर रही हैं। तो, अ, at the end of the day उनका जो हैबिटेट है वो डिफरेंट हो गया, यानी कि उनकी हैबिटेट निश जो है वो डिफरेंट हो चुकी है। सिमिलरली फूड के साथ साथ हैबिटेट के साथ साथ हम बात कर सकते हैं in terms of breeding seasons के बारे में। तो ब्रीडिंग सीजन्स का मतलब है कि at the end of the day वो किस टाइम पे ब्रीड करते हैं। अगर वो विंटर्स में ब्रीड करते हैं या फिर वो समर्स में ब्रीड करते हैं तो वो डिफरेंट हो जाती है निश उनकी। Ecological Niche also defines के उनका पर्पस क्या है, मतलब उनका what is the purpose of you know their survival, their existence. तो वो पर्पस क्या है उनका, वो भी Ecological Niche के अंदर ही कैटेगराइज किया जा सकता है। तो Ecological Niche आपके हैबिटेट, आपके फूड, आपके पर्पस और डेफिनेटली आपके ब्रीडिंग सीजन के अलावा और भी बहुत ऐसी चीज़ें हैं जिसके अंदर एक स्पेशलाइजेशन एक ऑर्गेनिज्म होल्ड करता है। इस पर्टिकुलर चीज़, इस पर्टिकुलर स्पेशलाइजेशन, इस पर्टिकुलर स्पेसिफिक पर्पस को हम Ecological Niche की कैटेगरी में डालते हैं। Ecological Niche क्यों इंपॉर्टेंट है? देखिए, मदर अर्थ ने हर, अ, ऑर्गेनिज्म के लिए एक स्पेशल जगह बनाई है। तो सपोज करो कि मदर अर्थ ने हर एक फूड रिसोर्स के लिए एक स्पेशलिस्ट, स्पेशलिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, स्पेशलिस्ट वो बनाई है। तो जैसे, अ, एक्स एनिमल है या फिर हम बोल रहे हैं ए एनिमल है, तो ए एनिमल इसको कंज्यूम करेगा और बी एनिमल जो है वो इस पर्टिकुलर रिसोर्स को कंज्यूम करेगा। लेकिन अगर अपनी Ecological Niche को छोड़ के और अपने पर्पस को छोड़ के, अपनी स्पेशलाइजेशन को छोड़ के ए ऑर्गेनिज्म बी ऑर्गेनिज्म के फूड के ऊपर फीड करने लग जाएगा तो ये स्टेबिलिटी हिल जाएगी। यानी कि कहने का मतलब है, जैसे गांधी जी बोलते थे that mother earth has everything for your need but doesn't have everything for your greed. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि स्टेबिलिटी के पर्सपेक्टिव से Ecological Niche एक बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। ऑर्डर के पर्सपेक्टिव से, इकोलॉजिकल ऑर्डर के पर्सपेक्टिव से ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। लेकिन ह्यूमन स्पीशीज़ जो है, एंथ्रोपो, एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज़, यानी कि क्लाइमेट चेंज हो गया या फिर पोल्यूशन हो गया या फिर हमने जैसे बायोडाइवर्सिटी को डिसेबल कर दिया, वो सारी चीज़ों की वजह से हम एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम कर रहे हैं। हम Ecological Niche को डिस्ट्रॉय करते जा रहे हैं, हम इसको ख़त्म करते जा रहे हैं, डिस्ट्रॉय करते जा रहे हैं, जिससे हो क्या रहा है, हम दूसरों के हैबिटेट्स में एंटर हो रहे हैं, दूसरों के पर्पज़ में हम जो है इंटरफेयर कर रहे हैं, जिससे पूरा ऑर्डर और स्टेबिलिटी हिलती जा रही है। तो ये एक बहुत ही ज़्यादा डेंजरस सिचुएशन है हमारे लिए। तो I hope आपको ये कॉन्सेप्ट इन सीरीज़ का ये लेक्चर अच्छा लगा हो। अगर Ecological Niche का ये लेक्चर अच्छा लगा है तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you everybody, have a nice day.